हाई फ्रेंज वेलकम एक खुश्मु कीचर में तो आज मैं बनाने वाली हूँ मेरे स्टाइल में दही चाट जो बनाने में बहुत ही असान है और तेस्ट में भी बहुत यम तो चलिए फ्रेंज बनाते हैं इसके लिए हमें चाहिए तीन हरी मिर्च अध्रक को टुकरा तीन प्याज और तीन लहसन की कलिया इसको कट कर लेंगे फ्रेंज ये कट हो चुका है फ्रेंज अब इसको फ्राइ करेंगे तेल लेंगे तेल इसके कॉर्डिंग माने लिया है जितना फ्राइ करना है तेल हमारा गरम हुचुका है फ्राइ करेंगे फ्राइ करेंगे फ्रेम को मैंने मीडियम रखा है तीन जुटकी हल्दी लेंगे एक चमच आमचूर पौडर मिक्स कर लेंगे अब हम डालेंगे दो चुटकी काला नमक मिक्स कर लेंगे देखिए फ्रेंड्स यह गोल्डर ब्राउन हो चुका है अच्छे सफ्राई हो चुका है गैस को आफ कर देंगे आलू को मैंने उबाल लिया है अब आलू को मैश कर लेंगे अलू अच्छे से मैश हो चुका है अब जो हमने फ्राई किया था वो डालेंगे मैश आलू में सबको अच्छे से मिला लेंगे अच्छे से मिक्स हो चुका है अब इसकी टिक्किया मनाएंगे लेंगे फ्रेंगे फ्रेंड्स यह दिखे फ्रेंड्स आप अपने एक औरिंग साइज रखें तिक्की का सभी को ऐसी ही बना लेंगे तिक्की हमने बना लिया है अब इसको हम लोग सेकेंगे तिल लेंगे एक टिक्की के लिए इतना तेल लेंगे गरम होने का वेट करेंगे जैसे ही तेल गरम होगा हम तिक्की डालेंगे हमारा तेल गरम हो चुका है फ्रेंड्स टिक्की लेंगे डालेंगे फ्लेम को लो रखेंगे और अच्छे से सेकेंगे अच्छे से पल्टेंगे फ्रिंट्स देखे फ्रिंट्स अब दूसरी तरफ सेखेंगे यह हो चुका है फ्रिंट्स निकाल लेंगे दूसरी टिक्की को भी ऐसी ही सेख लेंगे फ्लेम को लो रखेंगे टिक्की तयार है फ्रिंट्स अब दही का घोल बनाएंगे दही लेंगे फ्रिंट्स दो स्पून हम लोग चाट मसाला लेंगे फ्रिंट्स और दो चुटकी काला नमक आदा स्पून कस्मीरी लाल मिर्च लेंगे थोड़ा थोड़ा पारी लेंगे और घोल बना लेंगे इसका फ्रिंट्स थोड़ा पतला और देखे फ्रिंट्स दही का घोल हमारा तयार है एक प्याज चार हडी मिर्च और धनिया पत्ता कट्ट्स कर लेंगे धनिया पत्ता प्याज और हडी मिर्च कट हो चुगा है फ्रेंट्स टिक्की लेंगे दही डालेंगे धनिया पत्ता और हडी मिर्च प्याज प्याज तयार है हमारा दही चाट अब टेस्ट करेंगे फ्रेंस यह बहुत ही यम बना है और टेट पटाग तो आभी बनाईए दही चाट मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे धेर सरा लाइक कर दीजे मिलते हैं नियू बड़ी के साथ बाइ बाइ फ्रेंस थांक्यू फ्रेंस सेर करना ना भूलें